नमस्कार दोस्त, मेरा नाम रुपेश और आप देख रहे हैं general public seva. दोस्तों आज के इस वीडियो में बताएंगे आप लोगों को ऑनलाइन दाखिल खारिज के लिए किस प्रकार से आवेदन करना है। इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं। जो दोस्तों न्यू प्रोसेस है वो हम आपको बताएंगे कि अब आप ऑनलाइन दाखिल खारिज किस प्रकार से कर सकते हैं। ये वीडियो दोस्तों बिहार के लिए है। अगर आप बिहार के निवासी हैं और आप लोग भी ज़मीन परचेज किए हुए हैं तो अब आप लोगों को दाखिल खारिज किस प्रकार से करना होगा, ठीक है। अब देखिए अब क्या हो रहा है कि जब आप अभी मान लेते हैं ज़मीन परचेज किए हो और आप ज़मीन परचेज करने के बाद जैसे कि सो बहुत आदमी होता है कि सो जाते हैं, ठीक है, दाखिल खारिज ही नहीं करवाते हैं, तो उस कंडीशन में जो अब आप लोग को प्रॉब्लम होने वाला है, ठीक है। अब नया नियम यह है कि भाई साहब अगर आप ज़मीन परचेज करते हो तो आप लोगों को 90 दिन के अंदर अंदर ही दाखिल खारिज करवा लेना होता है, नहीं तो आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। अगर आप लोग का भी दोस्तों नब्बे दिन नब्बे दिन हो चुका है और आप लोग दाखिल खारिज नहीं करवाए हैं तो अभी आप देख लीजिएगा कि आपके साथ क्या प्रॉब्लम आने वाला है। हालांकि उस समस्या का समाधान हम बताएंगे आप लोगों को कैसे उस समस्या का समाधान आपको करना है, आप खुद से ही उनको कर पाओगे, ठीक है। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्त, एंड चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब अवश्य ही कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। और आप लोगों से हमें कुछ नहीं चाहिए, ठीक है। तो आप देखिए ऑनलाइन करने के लिए दाखिल खारिज आपको करना क्या होगा, आ जाना होगा बिहार भूमि के ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि जमीन से रिलेटिव सभी प्रकार का काम जो हम यहाँ से करते हैं। तो इस वेबसाइट पर आने के लिए आप गूगल क्रोम ओपन करिए। इस प्रोसेस को आप मोबाइल फोन से भी कर सकते हैं, ठीक है। गूगल क्रोम ओपन करिए, सर्च बार में टाइप करिए बिहार भूमि, इतना डाल करके केवल आप लोग को सर्च कर देना है, इस प्रकार से आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको लिंक दिखेगा बिहार भूमि गवर्नमेंट ऑफ बिहार, इस पर आपको सिंपल सा क्लिक कर देना, ठीक है। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो आप लोग का जो है वेबसाइट यहाँ पर ओपन हो जाएगा कुछ इस प्रकार से, ठीक है। जब ओपन हो जाएगा वेबसाइट तो आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना होगा, ऑनलाइन दाखिल खारिज आवेदन करें, इस पर आप क्लिक कर देंगे, ठीक है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको कहा जाएगा लॉगिन करने के लिए। अगर आप लोगों ने इसमें रजिस्ट्रेशन करके अपना यूजर आईडी पासवर्ड बना लिए हैं तो अच्छे की बात है, अगर आप नहीं बनाए हैं तो दाखिल खारिज करने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन कर आपको यूजर आईडी और पासवर्ड प्राप्त करना होगा। तो हम आपको वही प्रोसेस बता देते हैं। तो यहाँ पर इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। अगर आपने रजिस्ट्रेशन पहले किए हैं तो यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे और कैप्चा डाल के साइन इन कर लेंगे। अगर नहीं किए होंगे रजिस्ट्रेशन तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पर आप क्लिक कर दीजिएगा। रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करने के बाद इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस रजिस्ट्रेशन फॉर्म को आपको भरना है, क्या क्या लिखना है वो थोड़ा ध्यान से समझिएगा। अब देखिए जिसके नाम से दाखिल खारिज के लिए अप्लाई करेंगे आप उसी के नाम से जो है आईडी पासपोर्ट को क्रिएट करिएगा। तो जिसके नाम से आपको आवेदन करना है उनका ऊपर में नाम यहाँ पे डालेंगे, उसका आधार कार्ड निकाल लीजिए और उसका आधार कार्ड पर जो भी डेट ऑफ बर्थ होगा वो आप यहाँ पर कैलेंडर पर क्लिक करके जो है उसका डेट ऑफ बर्थ को यहाँ से चयनित कर लेंगे आप, ठीक है। जो भी डेट ऑफ बर्थ उनका होगा कैंडिडेट का। यहाँ से जेंडर को सिलेक्ट कीजिएगा कि किसके नाम से कर रहे हैं, मतलब वो महिला है या फिर पुरुष है। उसके बाद यहाँ से कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिएगा कौन से कैटेगरी से वो बिलोंग करते हैं। आधार नंबर यहाँ पर टाइप करना है और एक मोबाइल नंबर यहाँ पर डालिएगा, एक अल्टरनेट नंबर यहाँ पर डाल दीजिएगा नीचे में। अब अल्टरनेट नंबर जिसका भी डालिएगा उनका यहाँ से रिलेशन को सेलेक्ट कर लीजिएगा कि भाई साहब वो किसका नंबर यहाँ पर आप अल्टरनेट में डाले हो, ठीक है। ईमेल आईडी यहाँ पर आपको डाल देना है। उसके बाद यहाँ इस साइड में एड्रेस को टाइप कर दीजिएगा, जैसे वार्ड नंबर, उसके बाद पंचायत, post office, police station, उसके बाद यहाँ से डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और यहाँ से पिन कोड, ठीक है। और इस कैप्चा को इस बॉक्स में डालेंगे, रजिस्टर नाउ पर क्लिक करेंगे। आप जो यहाँ पर ये मोबाइल नंबर डाले हो, यहाँ पर इस नंबर पे सिक्स डिजिट का ओटीपी आएगा। ओटीपी डाल के आपको वेरीफाई कर लेना है। ओटीपी डाल के जैसे वेरीफाई करोगे आपका यहाँ से रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे फिर से दोबारा लॉगिन पर क्लिक करके दोबारा आप जो है लॉगिन इसको कर लीजिए। लॉगिन करने के लिए यहाँ पर मोबाइल नंबर डालिएगा, इस कैप्चा को इस बॉक्स में डालिएगा और साइन इन पर क्लिक कर लीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर नंबर डाल के साइन इन पर क्लिक करोगे तो इस प्रकार से ओटीपी आपको पूछा जाएगा। तो आपके नंबर पे सिक्स डिजिट का ओटीपी आएगा, वो ओटीपी को यहाँ पर डाल दीजिएगा और कंफर्म पर क्लिक कर दीजिएगा। तो दोस्तों कंफर्म पर क्लिक करोगे इस प्रकार से पेज जो कि आ जाएगा। आप आपका लॉगिन हो चुका है, जिसके नाम से आईडी बनाओगे उसका नाम यहाँ पर शो हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा दाखिल खारिज आवेदन करे पर, यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों दाखिल खारिज आवेदन करे पर क्लिक करोगे तो इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन में जो आप डिटेल्स डाले हो वो आपका थोड़ा बहुत यहाँ पे डिटेल्स दिखाएगा। अब यहाँ से आपको अप्लाई करना है दाखिल खारिज के लिए, लेकिन उससे पहले जो है आपको यहाँ से अपना जिला को सिलेक्ट कर लीजिएगा। जिला डाल देने के बाद यहाँ से ब्लॉक डाल दीजिएगा नीचे वाले ऑप्शन पर। उसके बाद यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा नया दाखिल खारिज आवेदन करे वाले ऑप्शन पर। जैसे दोस्तों दाखिल खारिज आवेदन करे पर क्लिक करोगे तो इस प्रकार से पेज जो कि ओपन हो जाएगा। यहाँ पर जो इस फॉर्म को आपको अस्थिर से भरना है, ठीक है, मतलब थोड़ा अरमान से आप लोगों को भरना है, किसी प्रकार का घबराहट जो है आप लोगों को दिल में नहीं रहना चाहिए, ठीक है। नहीं तो दोस्तों आपका फॉर्म जो वो रिजेक्ट हो जाएगा। थोड़ा ध्यान से आप लोग समझिए, यहाँ से समझिएगा। यहाँ से जो है ऊपर में कहा रहा है कि आवेदन स्वयं क्रेता है, मतलब स्वयं जमीन को हम परचेज किए हैं उसके लिए हम दाखिल खारिज के लिए आवेदन कर रहे हैं। अगर आप स्वयं परचेज किए होंगे जमीन को तो ऊपर वाला ऑप्शन को आपको सिंपल सा सेलेक्ट कर लेना है। अब नीचे में जो है यहाँ पर पूछ रहा है आवेदक कोई सेवा प्रदाता है, और दूसरा जो है यहाँ पर कह रहा है कि आवेदक कोई तृतीय पक्ष है, तो हम यह ऊपर वाला ही सेलेक्ट करेंगे क्योंकि हम जमीन को परचेज किए हुए हैं, ठीक है। तो ये वाला ऑप्शन को हम ऊपर वाला ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से जो है जिसके नाम से आवेदन कर रहे हैं उसका नाम इस वाले बॉक्स में टाइप करेंगे, उसका पिता या फिर पति का नाम यहाँ पर टाइप करेंगे। अब जिसका भी नाम यहाँ पर टाइप करेंगे पिता या फिर पति का, उनका यहाँ से रिलेशन को सेलेक्ट कर लेंगे कि वो पिता है या फिर पति है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो है आप लोग को डाल देना है कि जमीन जो है किस प्रकार से आप परचेज मतलब लिए हो। तो देखिए आप जमीन अगर खरीदे होंगे तो यहाँ पर जो आप सेल परचेज डालेंगे, अगर गिफ्ट में मिला होगा तो गिफ्ट डालिएगा। वैसे यहाँ पर जो है जमीन आप खरीदे होंगे तो आप सेल परचेज को ही डाल दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ईमेल आईडी डालना है, मोबाइल नंबर यहाँ पर एक डाल दीजिएगा और इस वाले बॉक्स में जो है कंप्लीट एड्रेस को टाइप कर देना। अब आपका परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस दोनों सेम होगा तो यहाँ पर सेम एज पर टिक कर दीजिएगा इस बॉक्स पर और उसके बाद यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो इस प्रकार से फिर पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर जो है आपको डॉक्यूमेंट के बारे में बताना है। अब देखिए यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट टाइप में आपको दो ऑप्शन आ रहा है, एक रजिस्टर्ड डीड है और दूसरा जो है दरकवाला है। अगर आप लोग के पास दरकवाला है, दरकवाला के लिए खारिज कर रहे हैं तो दरकवाला को सेलेक्ट करेंगे, अदरवाइज रजिस्टर्ड डीड होगा तो रजिस्टर्ड डीड को सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब देखिए रजिस्टर्ड डीड, दोस्तों हम किसी से जमीन को परचेज किए हैं तो उसको रजिस्टर्ड डीड बोलेंगे। अगर हमारे पास बहुत पुराना दरकवाला अगर उसका होगा तो उसको दरकवाला बोलेंगे, ठीक है।
तो हम यहाँ पर देखिए ज़मीन को परचेज किए हैं हाल ही में और उसके लिए हम खारिज कर रहे हैं, तो उनका यहाँ पर हम डीड को ही, रजिस्टर्ड डीड को ही सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर जो है डीड नंबर टाइप करेंगे। देखिए जब आप इसको ओपन करिएगा, यहाँ पर जो आप वाला करवाए होंगे तो आपको ऊपर में यहाँ पर जो है डीड नंबर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आगे में डीड नंबर लिखा हुआ है, तो ये वाला डीड नंबर जो है आप इस बॉक्स में डाल दीजिएगा। रजिस्ट्री कब हुआ वो डेट आप यहाँ पर डालिएगा। अमाउंट में परचेज किए हैं वो अमाउंट को यहाँ पर सेलेक्ट कीजिएगा। रजिस्ट्री कहाँ पर हुआ है वो आपको यहाँ पर दिखा देगा, तो वो उनको आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर जो है ये प्रॉब्लम आ रहा है कि यहाँ पर बताया डीड की तिथि नब्बे दिन के बाद जो है, यानी कि मोटा मोटी भाषा में समझते हैं, यहाँ पर क्या कर रहा है कि देखिए आप जब जमीन लिए हैं और जमीन लिए हुए आपको नब्बे दिन यानी कि तीन महीना हो चुका है और आपने खारिज नहीं करवाए हैं अभी तक, तो क्यों नहीं करवाए हैं वो रीजन आपको इस बॉक्स में डालना पड़ेगा। अगर आपको तीन महीना नहीं हुआ है, ठीक है, यानी कि तीन महीना नहीं हुआ, एक महीना दो महीना हुआ, तो उस कंडीशन में इस बॉक्स को हम नहीं भरेंगे। जब आप यहाँ पर डेट को डालेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पर अटैच हो जाएगा, ठीक है, मतलब ये चीज़ नहीं मांगेगा। डेट से यहाँ पर तीन महीना का बाद का डेट डालोगे तो ये बॉक्स आपको बोलेगा भरने के लिए, ठीक है। तो आप इस प्रकार से देख लीजिए। अदरवाइज हम आपको समझा ही दिए कि यहाँ पर जो है आपको मतलब रीजन डालना है और आपको सौ वर्ड में रीजन डालना है, ठीक है, मतलब हंड्रेड वर्ड में यहाँ पर रीजन डाल दीजिएगा। अगर दोस्तों देखिए दाखिल खारिज अगर आप नहीं करवाना चाहते हैं तो हम आपको एक और आसान तरीका बता रहे हैं। अभी क्या हो रहा है कि बिहार में सर्वे चल रहा है, ठीक है। अगर आप सर्वे में भी जमीन को दे देते हो तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। वैसे अगर आप दाखिल खारिज करना चाहते हो तो वो हम आपको प्रोसेस बता ही रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से इस कॉलम को भरेंगे, जैसे हम आपको बताए हैं, भरने के बाद फिर यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। जैसे दोस्तों सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करोगे फिर से इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ऊपर में लिखा हुआ है बेयर का डिटेल्स, जो मतलब बाई किया हुआ है, जो जमीन को खरीदा हुआ है उनका यहाँ पर डिटेल्स डालना है। तो यहाँ पे नीचे में दो गो ऑप्शन है, यहाँ पर रैयत है और उसके बाद यहाँ पर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट इंडस्ट्री है, ठीक है। तो आप रैयत पर ही टिक रहने दीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर रैयत का नाम यहाँ पर डालेंगे, रैयत का गार्जियन का नाम डालेंगे। अब यहाँ पर जो देख मान लेते हैं, यहाँ पर मान लेते हैं किसी महिला का नाम डाले हैं और उसका पति का नाम डाल दिए, तो दोनों के बीच में पति पत्नी का संबंध हो गया, तो उनका यहाँ से संबंध को सिलेक्ट करेंगे। अब फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हम अपना नाम डाल देते हैं, इस साइड में अपना पप्पा का नाम डाल देंगे, तो यहाँ पर क्या हो जाता है बाप बेटे का रिलेशन, तो यहाँ पर बाप बेटे का रिलेशन को सिलेक्ट करना है हमें, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर जो है कास्ट को सिलेक्ट करना है कि कौन से कास्ट से वो आ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ से जेंडर को सिलेक्ट कर लेंगे कि जेंडर उसका महिला है या फिर पुरुष है। मोबाइल नंबर को यहाँ पर डालेंगे, एड्रेस को यहाँ पर डालेंगे और आधार नंबर जो है दोस्तों अब मैंडेटरी कर दिया। पहले जो है आधार नंबर नहीं लगता था दाखिल खारिज कराने में, लेकिन अब जो है आधार नंबर आपको यहाँ पर मैंडेटरी कर दिया। अब आप आधार नंबर आपको लगाना पड़ेगा, तो आधार नंबर आप यहाँ पर डाल देंगे। जमीन खरीदने वाला एक पार्टी के अलावा जो है नहीं कि दो तीन को पार्टी हुआ तो उसका भी अलग अलग आपको यहाँ पर फिल करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल एक पार्टी का ऊपर में यहाँ पर हम नाम ऐड कर दिए हैं, उसका जानकारी भी डाल दिए। अब एक पार्टी और है इसमें, तो यहाँ पर ऐड न्यू रो पर क्लिक करेंगे और एक बॉक्स इसी प्रकार का फिर से ओपन हो जाएगा।
जैसे हम ऊपर वाले को भरे हैं सेम उसी प्रकार से नीचे वाले को भी हम भरेंगे। अगर दो से अधिक हुआ तो फिर हम यहाँ पर ऐड न्यू रो पर क्लिक करके उसका भी जानकारी को ऐड कर देंगे। तो इसी प्रकार से सब जानकारी को यहाँ पर ऐड करेंगे। जानकारी ऐड करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। जैसे दोस्तों सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करोगे फिर से इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर जो है अब उस पार्टी का नाम डालना है जो पार्टी आपको जमीन बेचा हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर सेलर का डिटेल्स मांग रहा है, तो यानी कि जो सेल किया है उनका जानकारी को इस वाले बॉक्स में फिल करेंगे हम। तो जो जो बेचा है उसका नाम यहाँ पर डालेंगे, उसका पिता या फिर पति का नाम डालेंगे, उसका रिलेशन यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर कास्ट को डाल देंगे, वो कौन से कास्ट से है, जेंडर यहाँ सेलेक्ट करेंगे, उसका मोबाइल नंबर डालना है और जो पार्टी जमीन बेचा है उसका यहाँ पर एड्रेस को डालना है, उसका आधार नंबर यहाँ पर नहीं मांगा गया, ठीक है। अब देखिए बेचने वाला जो है दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, चार भी हो सकता है। तो हम आपको पीछे अभी बताए हैं कि अगर एक के अलावा अगर दो तीन चार हुआ तो कैसे हम ऐड करेंगे। यहाँ पर ऐड न्यू रो पर क्लिक करके बॉक्स को फिर से यहाँ पर ओपन करके फिर से उसका जानकारी को फिल करेंगे, अगर एक से ज़्यादा हुआ तो, ठीक है। तो इसमें कुछ नहीं है, आप यहाँ पर जो है आराम से इस जानकारी को फिल कर दीजिए, ठीक है। ये जानकारी को फिल करने के बाद फिर आपको यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो फिर से इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको प्लॉट का डिटेल्स जो है वो डालना है, यानी कि जमीन का जानकारी आपको डालना है। तो यहाँ पर आप लोग का डिस्ट्रिक्ट जो है सब डिस्ट्रिक्ट और आपका सर्किल जो है ऑलरेडी यहाँ पर सेलेक्ट है। यहाँ से आपको अपना हल्का को सेलेक्ट करना है, यानी कि पंचायत आपको डालना है, ठीक है। ऊपर में आप पंचायत डालोगे और नीचे वाले बॉक्स में अपना गांव का नाम डाल दोगे। ये चीज डाल देने के बाद अब यहाँ पर जो है खाता डालोगे और खेसरा डालोगे और रकबा डालोगे यहाँ पर, ठीक है। बॉक्स में खाता डाल दिया, इस वाले बॉक्स में खेसरा डालेंगे, खेसरा नंबर, ठीक है। देखिए जो भी खाता खेसरा है वो केवला पे आपका मेंशन किया हुआ रहता है, तो वहां से आप देख करके आसानी तरीका से डाल सकते हैं, ठीक है। अब देखिए एकड़ में जमीन होगा तो एक एकड़ में टाइप करेंगे, अगर एकड़ नहीं होगा केवल डिसमिल में ही जमीन होगा तो एकड़ वाला में हम जीरो टाइप करेंगे। डिसमिल में जितना भी डिसमिल होगा यहाँ पर हम मेंशन कर देंगे। यहाँ पर जो है चौहद्दी आपको दर्शा देना है, ठीक है। नॉर्थ है, साउथ है, ईस्ट है और वेस्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है देखिए लिखा रहता है आपके कवाला जब आप निकालोगे तो वहां पे लिखा रहता है कि भाई साहब पूरब में कौन है, पश्चिम में कौन है, दक्षिण में कौन है, उत्तर में कौन है, ठीक है। तो उनको देख करके जो यहाँ पर आप डाल देंगे। अब समझिए कि अगर आप जो जमीन परचेज किए हैं उसमें दो, तीन या फिर पांच खाता खेसरा है तो उसको कैसे फिल करेंगे, तो एक एक करके आपको फिल करना है सबको, ठीक है। अब देखिए ऊपर में एक का जानकारी तो हम फिल कर दिया, अब एक का जानकारी और फिल करना है तो यहाँ पर क्लिक कर देंगे ऐड न्यू रो पर, फिर से एक दूसरा बॉक्स इसी प्रकार का ओपन हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर ऐड न्यू रो पर हम क्लिक करके आपको इसलिए नहीं दिखा रहे क्योंकि नेटवर्क जो है दोस्तों बहुत ज़्यादा स्लो है, ठीक है। इस वजह से जो है यहाँ पर बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है, इस वजह से हम आपको दिखा नहीं पा रहे हैं। बट दोस्तों यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपका हो जाएगा, ठीक है। जैसा आप लोग के केस में होगा आप उस प्रकार से यहाँ पर फिल कर दीजिएगा, ठीक है। हम आपको समझा दिए, एक एक करके समझा रहे हैं, ठीक है। कोई दिक्कत अगर आप लोग को आ रहा होगा तो कमेंट कीजिएगा, हम आप लोग को फिर से वीडियो बना करके बता देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर ये जमीन का जानकारी आप लोग डाल दोगे, उसके बाद फिर से आपको यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब जैसे दोस्तों सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो इस प्रकार का जो है पेज आपको ओपन हो जाएगा। ये आपका लास्ट स्टेप अब बच गया, ठीक है। अब आपको यहाँ पर जो है अपना डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। अब देखिए डॉक्यूमेंट में आप क्या-क्या अपलोड करोगे ये जो है बहुत ज़्यादा आपको जरूरी हो जाता है समझना, ठीक है। अब देखिए जो भी आप कवाला करवाए होंगे, जो भी कवाला आपको निकला होगा, देखिए जब आप कवाला करवाए होंगे तो इस प्रकार से आपको जो है केवल आपका होगा, ठीक है। तो इनको जितना भी पेज होगा आपको स्कैन कर लेना है इनको सबको, ठीक है। अब इसके साथ में देखिए जो भी आपको डॉक्यूमेंट मिला होगा कोर्ट से, ठीक है, सबको आपको स्कैन कर लीजिएगा। स्कैन करने के बाद में इनके साथ जो है आधार कार्ड को अटैच कर दीजिएगा। किनका आधार कार्ड? जो जमीन को परचेज किया हुआ है, जो जमीन खरीदा हुआ है, उनका आधार कार्ड का जो है आपको ऐड कर देना है उस डॉक्यूमेंट के साथ में। सबको स्कैन कर लीजिएगा और एक पीडीएफ फाइल बना लीजिएगा जिसका साइज जो है वो दो एमबी से कम रहना चाहिए। उनको जो यहाँ पर चूज फाइल कर देंगे। चूज फाइल करने के बाद सिंपल सा अपलोड यहाँ पर जो है कर दीजिएगा। हम एग्जाम्पल यहाँ पर डाल के आपको हम दिखाए हैं। जैसे आप यहाँ पर डाल दोगे उसके बाद ये कैप्चा को इस बॉक्स में डालोगे और यहाँ पर अपलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक कर दोगे। दोस्तों ये जानकारी जो हम आपको यहाँ पर डाल करके जो भी जानकारी इसमें डाल के दिखाए हैं वो एक डेमो जानकारी है। जैसे यहाँ पर देखिए अपलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करोगे तो आपका ये डॉक्यूमेंट जो है इसमें अपलोड हो जाएगा और आपको फॉर्म सबमिट करने का ऑप्शन यहाँ पर आ जाएगा। तो हम आपको यहाँ पर केवल डेमो जानकारी दिखाए हैं तो इस फॉर्म को हम सबमिट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ से देखिए कोई प्रोसेस नहीं है, जैसे हम इस पर अभी हम क्लिक कर दें तो हमको सबमिट करने का ऑप्शन जो कि आ जाएगा। अब जैसे फॉर्म हम सबमिट कर देंगे हमारा फॉर्म जो है वो सबमिट हो जाएगा और हमको एक रिसिप्ट मिल जाएगा। अब दाखिल खारिज कर देने के बाद जो दोस्तों अब आपको टाइम लगेगा दाखिल खारिज अप्रूव होने में, उनको थोड़ा समझिए। अब आपको 30 से दोस्तों 45 दिन का जो है टाइम लगेगा दाखिल खारिज अप्रूवल होने में। इसके लिए जो है आप ब्लॉक या फिर किसी प्रकार का कोर्ट कचहरी आपको भागदौड़ नहीं करना पड़ेगा। टोटल प्रोसेस जो दोस्तों वो अब ऑनलाइन ही हो चुका है। दाखिल खारिज कराने में जो है अब आपको किसी प्रकार का जो है पैसा रुपया जो है नहीं लगता है, ठीक है। अगर आप किसी भी सरकारी कर्मचारी को पैसा देते हैं तो आप अगर पैसा देते हुए अगर आप पकड़े जाते हैं तो आपके ऊपर जो है बहुत ज़्यादा कार्रवाई होने वाला है और पैसा लेने वाला का भी बुरा हाल होगा और पैसा देने वाला का भी बुरा हाल होगा, ठीक है। तो प्लीज़ इन सब चीज़ से आप लोग बच के रहिएगा। अगर आप जेन्युइन तरीका से दाखिल खारिज के लिए दोस्तों अप्लाई करते हो तो आपका हंड्रेड टेन परसेंट जो कि अप्रूवल हो जाता है, ठीक है। अब देखिए जब आपका दाखिल खारिज हो जाएगा तो आपको ऑनलाइन ही आप चेक कर पाओगे, ठीक है। कैसे चेक करना है थोड़ा सा हम आप लोग को बता देते हैं। स्टेटस चेक करने के लिए आपको दोबारा जो है आ जाना होगा इसके वेबसाइट पर, फिर से आ जाइएगा और उसके बाद यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिएगा दाखिल खारिज आवेदन स्थिति देखे वाले ऑप्शन पर, ठीक है। जैसे इस पर आप क्लिक कर दोगे इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से जो है जिला सेलेक्ट कर लीजिएगा, उसके बाद यहाँ से अंचल यानी कि ब्लॉक सेलेक्ट कर लीजिएगा और कौन सा साल में आप अप्लाई किए हो वो साल को यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर केस नंबर से खोज सकते हैं, डीड नंबर से खोज सकते हैं या फिर मौजा मौजा से या फिर प्लॉट से खोज सकते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पर जो है केस नंबर डालेंगे तो केस नंबर पे यहाँ पर टिक करेंगे और इस बॉक्स में केस नंबर डालेंगे, इस कैप्चा को जोड़ करके इस बॉक्स में डालेंगे और यहाँ पर सर्च करके हम देख लेंगे कि स्टेटस क्या। अदरवाइज अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते हैं तो फिर से दोबारा लॉगिन कर लीजिएगा। लॉगिन करने के बाद जो है दोबारा फिर से इसी प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। ओपन हो जाने के बाद यहाँ पर जो है नीचे में आप क्लिक करके देख सकते हैं। जैसे अभी आप यहाँ पर क्लिक करके अप्लाई किए हैं तो इसके नीचे में जो ऑप्शन दिया हुआ है ये स्टेटस चेक करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्लिक करके जो अपना स्टेटस को दोबारा चेक करते हैं, ठीक है। तो हम आपको दोस्तों कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में बता दिए हैं। अब और कोई जानकारी चाहिए तो आप प्लीज हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, जहां तक हमको पता होगा वहां तक हम आप लोग को बता देंगे, ठीक है। वैसे दोस्तों हम इस वीडियो को एंड कर रहे हैं। अगर आपने पूरा इस वीडियो को वॉच किया हो तो वीडियो देखने आपका तहे तहे दिल से धन्यवाद दोस्त। मिलते हैं दोस्त किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।